हाई दोस्तों, बुक समरी बनाने से पहले जब मैं पुस्त के पढ़ा करता था तो कई बार इन पूरी पुस्त को को मैं वॉइस में रिकॉर्ड करके रास्ते में गाड़ी में सुनता हुआ जाता था, वो भी बार बार तो ऐसी ही हिंदी और इंग्लिश की कुछ बुक्स, रिकॉर्डिंग मेरे पास सुरक्षित है मैं आपके साथ शेर कर रहा हूँ रिकॉर्डिंग की क्वालिटी, बैक्राउंड, वॉइस, कुछ चीज़े हो सकती है पर आप घूमते हुए, सफर करते हुए इन्हें सुन सकते है और बाद में डारेक्ट किताबों के साथ इन रिकॉर्डिंग को पढ़ सकते है इससे ये किताबे बहुत तेजी के साथ पढ़ी जाती है तो आनंद ले, थैंक यू सो मच मेरी बेटी लॉरेन को पैदा हुए, सिर्फ साथ दिन ही हुए थे मैं और मेरी पत्नी बॉनी बुरी दरा ठके हुए थे हर रात लॉरेन हमें सोने नहीं देती थी बॉनी को दर्द की दवा लेनी पढ़ती थी चलने फिरने में भी उसे दिक्कत होती थी पांस दिन तक घर पर उसकी देखबाल करने के बाद मैंने सोचा कि अब उसकी हालत पहले से सुधर गई है और इसलिए मैं आफिस चला गया जब मैं आफिस में था तो बॉनी की दर्द की गोलियां खतम हो गई बजाए इसके के वह आफिस में फॉन करके मुझे पताती उसने मेरे भाई से गोलियां लाने के लिए कहा जो उसके हालचाल पूछने गया था भाई भूल गया और लोट कर नहीं आया नतीज़ा यह हुआ कि पूरे दिन बॉनी दर्द से कराती रही और अकेले ही बच्ची को संभालती रही जब मैं लोटा तो वह बुरी तरह दुखी थी मैंने सोचा शायद वह अपनी तकलीफ के लिए मुझे जम्मेदा ठहरा रही थी मुझे लगा वह अपनी परिशानियों के लिए मुझे दोश दे रही थी उसने कहा मैं पूरे दिन दर्द से तड़ती रही मेरी दर्द की गोलियां खतम हो गई थी मैं बिस्तर से उट नहीं सकती और किसी को मेरी परवा नहीं है मैंने रख शात्मक अंदाज में कहा तुमने मुझे फॉन क्यों नहीं किया उसने जवाब दिया मैंने तुम्हारे भाई से गोलियां लाने के लिए कहा था पर वह भूल गया मैं सारा दिन उसके लौटने का अंतजार करती रही मैं इसके सिवा कर भी क्या सकती थी मैं तो बिस्तर से हिल भी नहीं सकती थी मैं बहुत अकेला महसूस कर रही हूँ इस बिंदू पर मैं फट पड़ा उस दिन मेरा पारा भी चड़ा हुआ था मैं इसलिए गुस्ता था क्योंकि उसने मुझे फौन नहीं किया था मैं इसलिए गुस्ता था क्योंकि जब मुझे उसके दर्द का पता ही नहीं था फिर मैं वो मुझे दोशी क्यों मान रही थी कुछ कटू शब्द कहने के बार मैं दर्वाजे की तरफ बढ़ा मैं ठका हुआ था चर्चड़ा था और मैं ज़्यादा शिकायते नहीं सुनना चाहता था हम दोनों ही अपना आपा खोड़ चुके थे फिर ऐसा कुछ हुआ जिसने मेरी जिन्दिगी बदल दी बॉनी ने कहा चरा थेरो प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाओ इसी वक्त तो मुझे तुमारी सबसे ज़्यादा जरूरत है मैं दर्द में तड़प रही हूँ मैं कई दिनों से सोई नहीं हूँ प्लीज मेरे पास बैटकर मेरी बास सुनो मैं एक पल ठैर गया उसने कहा जॉन ग्रे तुम बड़े मतलबी दोस्त हो तुम केवल अच्छे वक्त के साथ ही हो जब तक मैं अच्छी और प्यारी बॉनी हूँ तब तक तो तुम मेरे आगे पीछे गूमते रहते हो परन्तु जब मैं परेशान या दुखी होती हूँ तो तुम मुझे छोड़कर चल देते हो फिर वै थोड़ा ठैरी और मैंने देखा कि उसकी आँखों में आशू थे उसने कहा अब ही मैं कश्ट में हूँ मेरे पास तुम्हें देने के लिए कुछ नहीं है इसी वक्त मुझे तुम्हारी सबसे ज़्यादा जरूत है प्लीज यहां आओ और मुझे थामो तुम्हें कुछ कहने की जरूत नहीं है मैं सिर्फ इतना चाहती हूँ कि तुम मुझे बाहू में ले लो प्लीज मुझे छोड़ कर मत जाओ मैंने उसे अपनी बाहू में ले लिया वै मेरे कंधे पर सिर्फ रख कर रोती रही कुछ मिनट बाद उसने मुझे धन्यवाद दिया कि उसके मुश्किल समय में उसे अकिला छोड़कर नहीं गया था उसी छण मैंने प्रेम का सच्चा अर्थ समझना शुरू किया बिना शर्त का प्रेम जहां कोई शर्त नहो मैं अपने आपको अच्छा प्रेमी समझा करता था परन्तु शायद मेरी पत्नी सही कहती थी मैं मतलबी इंसान था मैं केवल अच्छे वक्त का साथी था जब तक वहें खुश और बढ़िया रहती थी तो मैं उसे बदले में प्रेम देता था परन्तु जब वहें ना खुश या अपसेट रहती थी तो मुझे ऐसा लगता था कि जैसे वहें मुझे दोश दे रही है और फिर मैं या तो बहस करने लगता था या उससे दूर चला जाता था उस दिन पहली बार मैं उसे छोड़कर नहीं गया मैं ठहर गया और इससे मुझे बहुत अच्छा महसूस हुआ जब उसे सचमुश मेरी जरूत थी उसे सिर्फ यह चाहिए था कि मैं उसे बाहों में ले लू ताकि वह मेरे कंधे पर सिर्ख कर रो सके शायद दूसरी महिला अपने आप समझ जाती कि बॉनी को क्या चाहिए था परन्तु चूंकि मैं एक पुरुष था इसलिए मुझे यह पता नहीं था छूना, आलिंगन करना, बाहों में लेना, उसकी बात सुनना उसके लिए इतना ज़्यादा महत्व पूर्थ था मेरे और उसके बीच के अंतर को जान लेने के बाद हमारे बीच के संबंद और मधुर हो गए इससे मुझे इस बात की प्रेड़ा मिली कि मैं इस विशएपर शुद करूँ पुरुष स्वाव और महिला स्वाव में क्या अंतर होते हैं साथ साल के शुद के बाद मैं इस निश्कश पर पहुंचा की पुरुष अलग तरह से सोचते हैं और महिलाएं अलग तरह से और दौनों के बीच विवाद अक्सर इसी कारण होते हैं क्योंकि दौनों को ही अपनी बिन्नताओं का पता नहीं होता जब मैंने सेमिनारों में इस बारे में विस्तार से बताया तो हजारों शादियां तूटने से बच गई लोग मुझे धन्यवाद देते हैं कि मैंने उनकी शादियां तूटने से बचा ली है सच तो यह है कि प्रेम के कारण उनकी शादी बच गई परन्तु यह भी सच है कि अगर उन्हें अपोजेट सेक्स के सोचने की तरीके की जानकारी नहीं होती तो उनमें निश्यद रूप से तलाक हो जाता हाला कि सबी इसी बात पर सहमत है कि पुरुशों और महिलाओं में भिन्नताएं होती है परन्तु वे कितने भिन्न होते हैं यह जायता लोग नहीं जान पाते मैंने 25,000 लोगों के सर्वे के बाद यह खूजी लिया कि महिला और पुरुश कितने और किस प्रकार से भिन्न होते है इस पुस्तक में दिये गए सबी सिध्धान अजमाए हुए है 25,000 लोगों में से 90 पुर्टिशत लोगों को इस पुस्तक में अपनी जलक दिखी अगर आप इस पुस्तक में पढ़ते समय से हिला रहे हों कह रहे हों हाँ आप मेरे ही बारे में बात कर रहे हैं तो आप अकेले नहीं है इस पुस्तक से हजारों लाखों लोगों को लाप पहुचा है और आपको भी पहुंच सकता है बहुत सारे लोग अपने वेवाहिक जीवन में संगर्श करते रहते हैं उनके जीवन में इतना तनाव, द्वेश और जगड़ा सिर्फ इसलिए होता है क्योंकि वे एक दूसरे को नहीं समझ पाते हाला कि वे अपने पार्टनर को प्रेम करते हैं परण्तो जब तनाव होता है تو वो नहीं जानते कि ऐसे समेह माहौल को कैसे बहतर बनाया जा सकता है जब आप यह जान लेंगे कि महिलाएं किस तरह सोचती हैं, वैवार करती हैं किस तरह प्रतिक्रिया करती हैं तो आप उनसे बहतर रिश्टा बना लेंगे पुरुश और महिलाए नहीं सिर्फ अलग अलग तरीके से बोलते हैं बलकि वे अलग अलग तरीकों से सोचते, महसूस करते, देखते, प्रतिक्रिया करते प्रेम करते, तारीफ करते हैं अलग तरीके से ऐसा लगता है जैसे वे अलग अलग ग्रहों से आए हैं उनकी भाषाएं अलग हैं उनने अलग अलग चीजों की जरुषत होती है बिन्नताओं को समझ लेने के बाद हमारे लिए अपोज़िट सेक्स को समझना आसान हो गया है हमारी गात फैमिया दूर हो जाती है हम सामने वाले से जो अपेक्षाएं रखते हैं उनमें भी सुधार हो जाता है जब आप यह जान लेते हैं कि सामने वाला आप से उतना ही अलग है जितना की कोई दूसरे ग्रह का प्राणी तो आप उसे बदलने की खोशिश नहीं करते हैं बलकि निश्चिन्थ होकर उसके साथ सही योग करते हैं सबसे महत्पूर्ण बात या है कि इस पुस्तक में आपको हर जगे वहवाईक समस्याओं को सुलजाने के प्रैक्टिकल तरीके मिलेंगे विवा में समस्याओं तो रहेंगी क्योंकि पुरुष मंगल ग्रह से आए हैं और महिलाएं शुक्र ग्रह से आई हैं परन्तु अगर आप अपने बीच के अंतर को समझ लें तो आपकी आदी समस्याओं तो अपने आप ही दूरो जाएंगे इस पुस्तक के बारे में एकलौती आलोचना यही हुई काश आपने हमें यह पहले बताया होता इस पुस्तक को लिखने का मेरा अदेश है यही है कि आपका विवाह सुक मैं हूँ शांती पूर्ण हूँ यह जरूरी है कि सुखी विवाहों की संख्या बड़े और तलाकों की संख्या गटे क्योंकि हमारे बच्चे बहता दुनिया में जीने योग है